आज हम लोग की जो है टॉपिक दिसा और दूरी दिक्कत वसी आप लोग साथ यह पढ़ रहा है कि टाइम कम है इसलिए फ़रा जली यह पढ़ाना पढ़ा है ठीक है नहीं तो कभी हम पढ़ा देते रिजिनिंग और मैस आपको कभी भूलता नहीं और कहीं भी उससे बाहर रहते इस्दिक है कि दोटी हैं मेलली चार आसयों होती है नार्थ साउथ इस्ट वेस्ट उत्तर दचिड़ पुरव पश्छिम ठीक है यह चार दिसाएं होती है उसके बाद इनके बीजेजम में और आसे होती है ऐसे है ऐसे हुआ ठीक है अब ये लकी रुच्टा ऐसे चली गई हो ऐसे चली गई हो कहीं में इन दोनों की बीच में कहीं पर भी होगी ठीक है उसको क्या बोला जाएगा इसको क्या बोला जाएगा South East North East North West South West इतना मालूम है ना उसके बाद कहीं पर भी वाल, यह यह है यहां ऐसे बीश से करके ऐसे कर दिया है, तो भी हमारा क्या? South East ही होगा, ठीक है? वह भी तब भी हमारा क्या? South East ही होगा ठीक है, यह हो गया सबसे पहले दिसा, ठिक है दिसाय कितनी हो ती में छार होती है और चार में सबको मालूम है उत्तादच्विपूरफат, पश्हिम ठिक है, उसके बीच में कहीं रहेगा तो नार्थीस्ट और साथीस्ट जो भी है ठिक है है आवर इन्य को कुछ और नामों से बुला जाता है हूं को पूर्वत्र पश्मोत्तर से बुछा दूर नो घंसे ंहारे और कौन से हैं हमारे डेश सभारत उसमें पूर्वत्र राज हैं उनको सेवन सिस्टर भी कहा जाता है को इसमें बताओ सेवन सिस्टर में जो है इस्टेट हमारे उसको कोई भी नाम नहीं गोरफपुर तो स्टेट फोन है वो तो क्या है सहर है उपी का जो हमारे नार्थिस्ट है उधर जिधर क्या है असम, मिजोरम, मड़ीपूर, मेघाले, नागालेंड ठीक है और अरुड़ांचर प्रदेश यह जो हमारे है यह सेवन सिस्टर भी कहा जाता है साथ बहनों का राज ठीक है तो यह सब पुर्वत्तर से ज़्यादा कुश्शन साथ है ठीक है एक तो यह हुगा इसका बेसिक कि सबसे पहले तुमको दिसाओं का ज्यान होना चाहिए दूसरा इस में दूसरी बात है एक पुछा जाता है नियुन्तम दूरी ठीक है नियुन्तम दूरी का मैंस होई है कि माल यह और यह जाता है, और फिर यह पुछा जाता है, इसके दोरा चली गई नियुंतल दूरी यह तक पहुचने के लिए सबसे कम कौन सी दूरी चलना पढ़ाइगे, लुगो कुछ भी गई था से पुछ लेगा यह जब तक कुल दूरी नहीं पूछेगा तब तक आपको हमेशा यह मानना है कि हमको नियुनतम दूरी ही निकालना है जब कुल उसके दोरह चली गई कुल दूरी पूछेगा तभी आप सबको कल्कुलेट करूँ यह समालो यह पांच है, यह तीन है यह पांच है, यह चार है ठीक है, ऐसा दे दिया ठीक है, कि यह पांच किलोमीटर गया फिर अपने वाएं मुड़ा, फिर अपने दाइने मुड़ा फिर अपने वाएं मुड़ा, फिर बी तक पहुचा ठीक है, तो इसकी इसके द्वारा A से B तक पहुचने के लिए कितनी दूरी तैक करनी पड़ेगी यदि इस तरह से कुश्चन भी आगे कितनी दूरी तैक करनी पड़ेगी तब भी हमको क्या नियुनतम दूरी निकालना है जब तक कुल दूरी नहीं पुछेगा यदि कहेगा कुल दूरी कि चली गए कुल दूरी तब हमको 158 513 4 1700 तब हमको 17 ख़ंटर करना है नहीं तो हमेशा नियुनतम दूरी निकालना है नियुनतम दूरी क्या होता है नियुनतम दूरी क्या है कि start-cut अभी तैक का इस इस एक जामे साटकट लोग पढ़ते हैं उसी तरह इसमें साटकट साटकट हमारा कौन सा होगा डारेट ऐसे होगा ऐसे हमारा यह क्या होगा यही साटकट होगा इससे साटकट तो कोई होगा नहीं ठीक है इसे जाते हैं ऐसे जाते हैं ऐसे जाते हैं तब भी दूरी पड़ेगी ऐसे जाते हैं ऐसे जाते हैं तब भी हमको ज़्यादा दूर पड़ेगा साट कट कौन सा होगा हमारा सीधे तिरशा ठीक है यह हमारा क्या होगा साट कट होगा यह हमारी क्या होती है नियुनतम दूरी होती है अब इसको ग्याद करने के लिए इसको ग्याद करने के लिए यही दूरी हमको कहा से ए से लिए बी तक यही दूरी हमको ग्याद करनी है इसको मालो कुछ भी यही दूरी हमको ग्याद करनी है यही दूरी हमको ग्याद करनी है यही दूरी हम पूछा जाता है हमेसा कुछ जो पूछा जाता है यही पूछा जात लंबवद दूरी माइनस आधार दूरी ठीक है लंबवद दूरी क्या होती ये पुरा यहां से लेकर यहां तक जो होती है इसी को लंबवद दूरी कहते हैं कुछ भी भासाम अपने में बना सकते हो ठीक है पाइथागोर्स उसमें पढ़ोगे तो इसको पाइथागोर्स परि है वह पाई था आगर्सथ तो चाहिए फर्मूला रयाद कर लो उससे वह रही है बस समझने वाली बात है कि हमको क्या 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 करना है तो क्या है लंब वठ दूरी और आढ़ार प्लस एम्हार यह हो जाएगैं आढ़ार प्लस यहां तक हो गयां हो साथ हो गया ठीक समझाया थे उसके बाद यहां से लेकर यहां तक यह पांच है तो यहां से लेकर यहां तक भी यह पांच है तो यहां से लेकर यह तक क्या हो जाएगा पांच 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 कितना हो जाएगा ठीक है इतना समझाया थे यह हमको यह चीज हमको करना है अब इस को माल लो यह इसी पर निकालना है तो चाहे जो चाहे प्लस होता है इसी दोनों को चाहे जो चाहे इसको पहले लिख लो यह होगा है लंब बहुत दूरी चाहे जो माल लो ठीक है तो साथ का स्क्वायर प्लस दस का स्क्वायर साथ सत्य वन चास प्लस दस सो यह होगा एक सो वन charge का root ठीक है बस यही हमारा answer नियुंतम दूरी हमारी क्या जाएगी 149 इसको और solve करना तो इसको वर्गमूल निकाल लो ठीक है वर्गमूल निकालना भी नहीं बताया है न चलो वर्गमूल भी आज बता देंगे ठीक है तो यह इस तरह के नियुंतम दूरी कहले लो इसमें क्य यहां से जो नहीं बता रहे हैं सबको जोड़के फिर हमको उसका square करके दोनों को add कर देना फिर उसका वर्गमूल निकालना यह हमारा क्या होता है नियुंतम दूरी दूसरा यह हुगा पहला तो खाली दिसा पूछ लेगा दूसरा दूरी पूछ लेगा तीसरा और एक मंजीत ठीक है एंगिल से याकोर से मंजीत प्रशन कौन से होते हैं ऐसे कभी कभी बोल देगा चीजे समझे आ रहे हैं ना कभी कभी ने बोल देगा ये कि पूरब की तरब मुख करके खड़ा है वह अपने बाएं 90 डिगरी घुमा अपने बाएं 90 डिगरी घुमा ठीक है फिर उसके बाद कहेगा फिर अपने दाएं 180 डिगरी घुमा ये अपने बाएं 90 डिग्री घुमा फिर कहगा 180 डिग्री अपने दाइने घुमा तो अब उसका चेहरा या उसका मुख किस दिसा में है ठीक है इस तरह से question से आते हैं ठीक है तो देखो अब angle की जब question से इस तरह से आते है तो angle भी दो तरह का होता है angle जो होता है दिसाए direction में दो तरह का होता है एक होता है कौन सा clockwise clockwise दूसरा होता anti-clockwise clockwise का means हम यहां से ऐसे चलते हैं ऐसे चलते हैं तो यह हमारा क्या होता है clockwise होता है ठीक है लेकिन हम इसको ऐसे चलते हैं तो यह हमारा क्या होता है anti-clockwise होता है जब घड़ी की दिसा की तरह चलते हैं तो उसको हम clockwise बोलते हैं अब घरी कि जब प्रीदी सामें जलते हैं उसे anti-clockwise कहते हैं ठीक तो इसे दो टाइप किस में भी कुष्ण आए गया क्लाक वाईज और anti-clockwise कभी-कभी questions वोसो ज़्यादा कुष्ण अभी मैं UPP में देखा हूँ तो यहाँ से पूछा गया है यहां से पुछा गए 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 इन कलाक वाइज सबसे सेंपल होता है कभी कभी कई बार यह से गुमा देगा कि कलाक वाइज इसको कहते हैं इसको कहते हैं बामावर्थ इसको कहते हैं दच्छिडावर्थ ठीक है हिंदी में इसको बामावर्थ दच्छिडावर्थ ठीक है तो इसमें इसमें क्या होता है कि एसी कभी विश्चत तरह सक्राइज है कि 180 मिल्लब clockwise 180 हुमा फिर 90 अंस anti-clockwise हुमा फिर 70 अंस clockwise हुमा ठीक है फिर 60 अंस clockwise हुमा फिर 190 अंस anti-clockwise हुमा इस तरह सक्राइज कई टाइप मिल्लब कई बार पूछ लेगा मिल्लब कई बार इसी में घुमा देगा कि 90 अंस clockwise फिर anti-clockwise 180 अंस गया 360 अंस गया 210 अंस गया कुछ भी इस तरह से कई सारे clockwise औ एंटीclockwise दिये रहेंगे तो इसमें करना नहीं कुछ जितने clockwise हैं सबको add कर लेना एक साथ जितने इसमें clockwise मालो कितने एक clockwise और कहा clockwise दो clockwise तीन clockwise ठीक है तीन है तीनों को हमको पहले add कर लेना है इन तीनों को add कर लेंगे ठीक है इसको और इसको और इसको क्या करेंगे add कर लेंगे उसके बाद यह जो भी आएगा अब ही हम इसको मान ले इसको लिखना मत कुछ जो भी आए मालो आए गया 300 हम सभी clock wise को add के लिए 300 आए 500 आए जो भी कुछ आए उसके बाद हम फिर क्या करेंगे anti clock wise फिर हम क्या करेंगे anti clock wise को जैसे इसमें जोड़ें उसे सब को anti-clockwise को जोड़ेंगे माल लिए को जो भी आएगा माल लिए 280 आया ठीक है anti-clockwise 280 आया ठीक है समझ में आ रहा ना अब इसको हम क्या करते हैं घटा जेते हैं इसको हम घटाने के बाद जो भी आया हमारा यही और फिर last में जो बोला रहेगा कुष्ण में अभी कुष्ण आया तो और ज़्यादा समझ मेंगा last में जो भी कहा रहेगा कि anti-clockwise घूमा अब कि इस दिसा में है उसका चेहरा ठीक है तो बस last में जो भी आएगा वही हमारा answer हो जागा इसलिए सबसे simple यह रहेगा तो consume 4-5 लाइन का लेकिन आप इसको सिकंडों में solve कर दोगे ठीक है तो अभी यह क्यों थीम बता रहे हैं अभी इसको मनलब note मत करना है कि कैसे कुष्ण साते हैं यह हम अभी आपको बता रहे हैं clockwise से ठीक है फिर यह हुआ अब तीसरा एक कुष्ण और चोथा type कुष्ण इसमें आता है जो वो आता है परचाई से परचाई से परचाई से में समझे तो image जी बनती है कि अब जीसas हम लोग सुबे निकलते हैं साम को निकलते हैं जबतको नोब धूप डहती है रात में नहीं कि रात में नहीं कि लाइट के रोसनी से हमारा इमेज बन रहा है उसको नहीं जब सुबह या साम लब सुबह जब भी रात में नहीं कुछन पूछा जाएगा पूछा जाएगा मैंसा दिन में ही पूछा जाता है ठीक है सूबह के टाइम पुछा जाएगा या साम के टाइम पुछा जाता है कभी फिर दो पार कभी एकदम exact नहीं पुछा जा कि 12 बजे उसकी परचाइए किधर पड़ी एक 12 बजे उसकी परचाइए पड़ती ही नहीं किसी इंसान कोई वो रहता है तो इसलिए बारावजे उसके से परचाई नहीं पड़ती है वो सुबे का पुछेगा उसमें कुछ जो कुछन रहेगा उसका वर्ड जो रहेगा वो सुबे पुछेगा या साम पुछेगा सुबे और साम में ही परचाईयां चेंज होती है तो परचाई से कुशन आता है परचाई में दो चीज खली समझ लो कि जब सुबह के टाइम जब सुबह दिया रहेगा ठीक है जब सुबह दिया रहेगा कुशन इससे सही कपड़ा ही है ठीक है यह सुबह के टाइम दिया होगा और यह साम के टाइम दिया रहेगा जब सुबह सुरज कहां से निकलता है पश्चिम से ना सुरज कहां निकलता है पश्चिम निकलता है कि उत्तर से निकलता है कहां से निकलता है पूरब से सुरज कहा निकलता है पूरव से अस्त किधर से होता है संसेट किधर होता है पस्षिम में किद छुष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् पश्यम में ठीक है इसे में लिए हम ये इधर पूरब खड़े हुए है तो हमारी परचाई कहां पड़ेगी हमारे पीछे पड़ेगी कुछ पुछे गए तो हमारी परचाई कहां पड़ेगी पीछे पड़ेगी हमारे मुख इधर है दच्छिर साइड है तो हमारी परचाई क परचाइं हमें से पश्चिन दिशा में पड़ेगा अब पश्चिन दिशा में पड़े गया अब हमारा मुक चाहिए इतरा हो कोई वेक्ति उत्तर की तरब मुख करके खड़ा हुआ है तो सुबह का टाइम है तो उसकी परचाई किस दिसा में पढ़ रही होगी या उसकी परचाई उसके दाइने पढ़ रही है बाएं पढ़ रही है उसके पीछे पढ़ रही है तो उसकी परचाई कहा पढ़ रही होगी पताओ सुबह के टाइम होगा सुबह का टाइम है और कोई वेक्दी जो है उत्तर की तरब मुख करके खड़ा है तो उसकी परचाई उसकी परचाई उसके दाएं पढ़ेगी बाएं पढ़ेगी पीछे पड़ेगी आगे पड़ेगी मलूई यह चारो आप से न हो गए सुबह का टाइम है बताइए क्या उसके बाएं हमने हमेसे कहा है कि पश्चिम अब आपको पश्चिम दिसा हम उत्तर यदी खड़े हो गए इसे यह उत्तर है हम यदी यहां ऐसे खड़े हो गए है तो हमने हमसे कहा है कि जब सुबह की टाइम होगा तो हमेसा क्या पड़ेगी पश्चिम में पड़ेगी तो हमेसा हम उत्तर हो गए तो हमारे क्या होगा बाएं पड़ेगी हम दच्छिर हो जाएगे तो हमारे क्या होगा दाहिने पढ़ जाएगी यदि हम क्या है पश्चिम में खड़े हो जाएगे तो हमारे क्या है आगे पढ़ेगी यदि हम पूरब में खड़े हो जाएगे अपना मुख करके तो हमारे पश्चिम कहा पढ़ेगी पीछे पूरज जब निकला, फिर इस question में दे देगा फिर साम को, ठीक है, इस question में साम को दे देगा, तो ज़स इसका क्योंकि सुरज कहां पहुच चुका होगा, परच्छाई कहां पढ़ेगी, पूरब में, साम का time में परच्छाई पूरब में पढ़ेगी, और सुबह के time में दिसाज में पूछेगा, दूसरा, दूरी से पूछेगा question, तीसरा, कोड भी दिया रहेगा, लेकिन क्या पूछेगा, दिसाजी पूछेगा, चौथा question में परच्छाई से, बस यही चार टाइप के question इसमें से पूछे जाते हैं, लेकिन most जो EPP में पूछा गया है, वो यह और यहाँ से पूछा गया है, लेकिन कुछ कहा नहीं जाय से थे क्योंकि 4-5 साल भी चुके 2019 में पेपर हुआ तो उसके बाद, अब जो भी 24 में पेपर होंगे, तो 4 साल में पेपर बहुत अपग्रेड हो जा रहे हैं, ठीक है, पेपर का कोई वो नहीं है, अपग्रेड हो स और चार दिसाएं होती है, जिनको जो भी क्या है, नार्थीस्ट, साउथीस्ट, साउथ वेस्ट, यहाँ, यह सब कहा जाता है, जो भूहा लिखा है, फिर उसके बाद दूसरा है हमको नियुनतम दूरी, नियुनतम दूरी क्या हमको लंबवद दूरी, काई स्कॉर माइनस, लंबा दूरी प्लस आधार की दूरी का इसको जोड देना है ठीक है तो खेली यहाँ दिमाग लगाओ कैसे किसमको जोड़ना है यह जोड़ना है बस ठीक हमारी क्या है नियुद्धर दूरी निकल जाएगी उसके बाद हमने कहा एंगिल से कोड से समंधित कुश्चन साएंग कि अपन्ट परशन बताई है जो हमारा पंखा है एंटी क्लाक वाइज चलता आप जाके घर पर चला के देखेगा खासकर इलेक्ट्रानिक समान जितने अकसर होते हैं वो एंटी क्लाक वाइज चलते हैं हमारा पंखा इलेक्ट्रानिक समान होते हम संब ही जहसे क्या चलते हैं तुम्हारा पंखा भी एंटी क्लाक वाइज नहीं चलता है हुआ है उढका यहां चलेगा नहीं चले चल Manufactaly सब और देखो आइसे चला कि नहीं देखो ऐसे इसे चलो ठीक हम को शुचन करना ठीक फिर उसकी वाद आगा को तो समझेट के अंटीक ख्लाक वाज है अंटीक लाइक जो तो तो मळारा कि हम परचाइश्वत आएं ठीक है परचाई जैसे हमने क्या कहा जब सुबह के टाइम रहेगा तो परचाई कि इधर पड़ेगी और जब साम को रहेगा बूरा बस नियुनतम दूरी का निकल फार्मूला लिखना हो यह लिख लो यतना यहां तक लिख लो हाँ चाहिए यदि सब लिखे होगे तो रहने दो यदि याद हो गया हो और परचाई में परचाई में क्यों लिख लेना पॉइंट डालके नोट कर लो कि अ स्वचों लिख, नो नोग एज वे तो हमें खाम को उब Windows नोग ऑ झाल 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 यह सुबह के टाइम है साम के टाइम में क्या होगा जैसिस का उल्टा हो जाएगा साम का लिखके फिर परचाई पूरब की तरफ झाल कभी भी कुश्ण दाइट बूश लेता कि दोपार के बारा बज रहे हो तो परचाई कि धर पड़ेगी तो परचाई नहीं पड़ेगी तो इसे इत कुश्ण पूशेगा तो डारेक्ट काली पूशेगा कि बारा बुशे ऐख से एंव तो परचाई पूशेगा इन्हीं परचाई नहीं पड़ेगी तो परचाई पड़ेगा बहुत से चीज़ें दिखाने चाहिए लेकिन अब होई है टाइम नहीं इसलिए जाए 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 लिखाने इसको भी लिखाना नहीं चाहरे लेकिन थुरा से लिख लो काम देगा बाकि एक्जाम के बाद भी जिसको मैथ हो रिजनिंग का एक फाउंडेशन टाइप का बैच चलेगा जिसको करना होगा रिजनिंग हो मैथ वहाँ तर फिर डीपली पढ़ाएगा तब यह नहीं कि एक दिन में डारेक्शन खतम होगा होसता दो से तीन दिन डारेक्शन फिर लगेगा मैं लब कहने तब फिर उसके बाद पढ़ने के बाद फिर आपको दुबारे कभी भी रिजनिंग नहीं पढ़नी पढ़ेगी मतशन पर्शाइं का अब सुभा का टाइम रहेगा सुभाई से डालना फिर परशाइं पढ़ेगी या पश्वीं के ओर पढ़ेगी फिर कराद कोई बेक्तौत्तर की ओर मूं कर गें मुख है तो उसका परचाई उसके बाएं तरफ दच्छिड की ओर है तो परचाई उसके दाएं तरफ और पूरब की ओर है तो परचाई उसके पीछे और पश्रिम की तरफ है तो परचाई उसके आगे पड़ेगी परचाई उसके अनुसरल करते हुए कभी भी हिंदी में लिगा है कि पर्षाइए उसके क्या अनुसरल करते हुए हैं लब येसे से वो चल रहा गया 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 और इसे से पर्षाइए उसकी आगे चलते रहेगी अनुसरल कर रही होगी साम को पूरब की तरफ बस दिमाग में यही तो चीज रखना कि सुबह है तो पश्चिम साम है पूरब फिर अपने आप निकाल ले जाओगी अपने आपको वहां खड़ा करना अपने आपको ऐसे ही खड़ा कर लिए उसे इसी को उत्तर माना करो कभी भी अपना लोग कोई को ये उत्तर माननेते हो उसे भी कुशन गलत नहीं होगा लेकिन किया होगा कि दिक्कत होती हमने पने इसी से इसलिए हम करे है हम इसा उत्तर को हम सा ऊपर वाले को उत्तर मानो अधिक है इस मेन हमारा कौन सा राज ये था 2019 में के पहले इस सबसे उत्तरी राज हम पुछे है तो हमारा कौन सा राज है भारत का राज भारत लिखो जब राज पूछ रहे हैं तो भारत के जो 28 राज और आठ केंद सासित प्रदेश हैं उनकी बात हो रही अरे हम सहर नहीं पूछ रहे हैं हम 2019 के पहले की बात बता रहे हैं पूछ रहे हैं जम्मू कस्मिर जो जम्मू कस्मिर है सबसे उत्तर में दच्छल में सबसे कौन है तर्मिल नाडू है अभी पॉइंट हम नहीं पूछ रहे हैं कन्या कुमारी और इंदरा काल इंदरा पॉइंट वो सब नहीं पुछ रहे हैं हमारे देश का सबसे पूरवी बिंदू कौन सा है इसे इंद्रा काल इंद्रा पॉइंट पढ़े हैं कि नहीं है इंद्रा काल इंद्रा पॉइंट पढ़े हैं कि नहीं है कि देखो यह हमारा माल यह जो भी हमारा देश रहेगा ठीक हमारा भारत है तो इसका एक उत्तरी लास्ट पॉइंट है एक दच्छडी को लास्ट पॉइंट होता है एक पूरब का लास्ट पॉइंट एक पश्चिम का लास्ट पॉइंट यह चारो लास्ट हमारे पॉइंट हम अच्छांद देसंतर रखाइने पूछने है था लोग सबसे पहले क्या लूशनेंड लेके जीएस के लिए पढ़ डालो क्योंकि सारी कुछ जीएस में यह सब दिया है लूशनेंड में ठीक है इसको जो लास्ट पॉइंट है इसका नाम है किव तू यह अरुडांचर प्रदेश में है किव तू है नाम इसका ठीक है यहाँ पे है लास्ट में यहाँ पे है इसको कहा जाता है इंद्राकाल ठीक है इंद्राकाल जम्मु कसमी रह में है लास्ट पॉंट जो है इंद्राकाल और ठीक है और जो हमारे दच्छिड में है वो ऐसे हमारे यहाँ पे नहीं है कहाँ पे जो हमारे यह राज जो हमा अंदमान निकोबार है उसी में एक पॉइंट है उनको कहा जाता है इंदरा पॉइंट इंदरा पॉइंट तो यह हमारा पश्री में है इसका जो नाम है अभी सासे नाम है भूल गए है उसे पोर बंदर में पढ़ता है पोर बंदर में पढ़ता है सासे नाम है गुजराद में है सासे नाम है भूल गए है इसे में नहीं सावर मती नहीं है नहीं चलो इसको इंद्रा काल कहते है इसको उपरी किंद्रा काल कहते है इसको इंद्रा पॉइंट कहते है दच्छिड में इसको किप्तु कहते है इसको पोर बंदर में ही है लेकिन याद नहीं आ रहा है साथ से नाम भी उसका बोला जाता है तो हो है ठीक है तो ये ये देम कुशन आजए कि सबसे पहले हमारे यहाँ किस राज्जी में सूरज उगता है अरवनाचर परदेश का अरवनाचर परदेश का ठीक है चलो यहाँ से परशाई तक आए क्योंकि प्रिजिनिंग पढ़ते पढ़ते वहाँ चले उन्हों उटकर लिये सब लोग चलो एक कुशन लिखो ए बैगती ए एपल ओला ए बैगती एक ही कुशन में सब हम करा दे अच्छा लग लग करा देने कोई में ए बैगती उत्तर की तरब मुख करके खड़ा हुआ है यह यह इस लिखने हो ए बैगती उत्तर की ओर चार किलो मीटर जाता है उत्तर की ओर चार किलो मीटर जाता है फिर वहाँ अपने फिर वहाँ अपने बाएं मुडता है फिर वहाँ अपने बाएं मुड़ता है और पांच किलिमीटर चलता है फिर वहाँ अपने बाएं मुड़ता है पांच किलिमीटर चलता है फिर वहाँ अपने बाएं मुड़ता है फिर वह अपने बाएं मुड़ता है और साथ किलोमीटर चलता है चलता है उसका मुख पहला कुछ लिखो ऐसे वह उसका मुख उसका मुख उसी में पहला डालके उसी में लिखो उसका मुख किस दिसा में है दूसरा कोश्चन उसे में दूसरा डालो वह कुल कितनी दूरी चला वह कुल कितनी दूरी चला जहां से चला था वहां पर पहुचने के लिए उसे कितने पहुचने के लिए उसे कितनी नियुनतम दूरी तैक करना पड़ेगा नियुनतम दूरी या उसे कितनी दूरी तैक करना पड़ेगा या नियुनतम दूरी कुछ भी कुछन आएगा तो नियुनतम ही निकालना है उसे कितनी नियुनतम दूरी तैक करना पड़ेगा कुश्चन एक है एंसर उसके तीन आने चाहिए इसे में पर्षाईए वाला भी देने वाले थे लेकिन बहुत ज़्यादा हो जाता फिर अभी पांच कुशन सो जाते हैं पांचे कुशन एक ही थो खुशिस करें दिमाग लगा है फिर हम बता रहे हैं पांचे करें पांचे कुशन सो जाते हैं क्योंकि इसे दो से तिन कुशन जरूर आएंगे लेकिन दो कुशन आया है जो रोकी अगली बार ये कुशन भी सिर इसे खिला देंगे प्रेक्टिस आपको नहीं तो छोटे में ऐसे बना लिए कहीं भी जो कुशन में नार्थ साउथ इस्ट वेस्ट अपनी कॉपे में जब भी प्रेक्टिस नहीं है कौन सा नार्थ साउथ है तो हलका सा ठीक है जिनका आगया अच्छी बात है वो अपना भी एंसर मिला लेंगे ठीक होगा जहां गलती की होगे अपना देखनें गलती कहा है ठीक है तो सबसे पहले हम छोटा सबना लेते हैं इसको ना मालूम है अब फिर ह अपने हाँ नखलो हमें ऐसे जा रहे हमारा बाइं कौन सा यह होगा फिर करे के वीटर चला बाएं pięकiset चला ठीक हमारे बाएं चला फिर जब यह बाएं तो अपने वाएं अपने यह इमेजिन किया करो कि हम हाप कि दर चल रहे हैं इस से चल रहे हैं इसमें जो गलती होने की चांस क्या रहते हैं वो हम बता रहें आपको यह ऐसे चलाएंगे चार किलो मिटर ऐसे चलाएंगे पांच किलो मिटर ऐसे चलाएंगे साथ किलो मिटर ठीक है? कुछ लोग ऐसे चला देंगे 7 km या ऐसे लाके यहां तक छोड़ देंगे 7 km ठीक है? लेकि जब 7 km कह दिया है तो इतना दिमाग में लगा लो कि इस पॉंइंट से आगे कहीं होगा क्यों कि यहां से लिगा यहां तक 4 km है तो इस से इस point से हमें सा कहीं कहीं आगे ही रहेगा चाहे थोड़ा सागे क्यों ना रहे लेकिन वो क्या रहेगा आगे ही रहेगा तब तो 7 km तरह करेगा समझ में आ रहा है point लोग जो गल्टी करने के chance जो होता है यही को होता है यही रहेगा तो देख लो वो इससे ज्यादा तो नहीं दिया तो उसके आगे तक चलाओ यहां तक समझ में आए कि नहीं आया सब भी को बताओ यहां समझ में आए कि नहीं कि सबसे पहले अपने आपको माल लो कि हम उत्तर के तरफ जा रहे हैं फिर चार क्लिमेटर फिर हम बाएं मुड़ें फिर पांच क्लिमेटर चलें फिर हम अपने बाएं मुड़ें ऐसे हम जाएंगे तो हमारा बाएं फिर यह होगा यह ओला तो हम अपने बाएं मुड़ें फि उसको यहां तक लाके कर लो, तो मतलब तब भी होई रहेगा, लेकिन उससे थोड़ा सा आगे ही जाएगा, ठीक है, यहां ते समझ में आ गया, अब हमारा फीगर बन गया, जब हमारा फीगर बन गया, तो कुशन बहुत जल्दी है, बाराम से हो जाएगा, सबसे पहला कुशन अब देखो, सबसे पहला कुशन पूछा था, कि किस दिसा में है उसका मुख, उसका मुख किस दिसा में है, तो उसका मुख किस दिसा में है, यह नीचे कौन सा आ रहा है, साउथ, तो पहले कहा हो जाएगा, साउथ, दच्छल, ठीक है, पहला कुशन निकल अगा, दूसरा क किलमेटर तीसरा कुछन था कि नियुनतमदूरी के लिए हमने क्या कहता है साट कट साट कट कौन सा मारा होगा यह अला साट कट होगा यह मारा क्या होगा साट कट होगा ठीक समझाएं कि नहीं हैं अभे देखो अब जब यह पांच किलोमीटर यहां से यहां है तो यहां से लेकर यहां तक भी कितने किलोमीटर हो जाएगा ठीक यहां से लेकर यहां तक चार किलोमीटर है तो यहां से लेकर यहां तक कितने किलोमीटर हो जाएगा चार किलमेटर हो जाएगा, जब यह चार हो जाएगा, तो साथ में से चार घटाएंगे, तो यह कितना हो जाएगा, तीन किलमेटर हो जाएगा ना, अब हमको यहाँ से लेकर, यहाँ तक के दूरी पता चल गए, यहाँ से लेकर, यहाँ तक के दूरी पता चल गए, अब निय नियूनतम दूरी बस लगा दो नियूनतम दूरी बराबर 5 का स्कोर में प्लस 3 का स्कोर केतना 25 तीन का स्कोर में नो पचीस नो 34 चो तिस का अंडरूट बस यही मारा किलोमीटर तो हमें आया एक कुछन की नहीं आया क्योंकि ऐसे ही कुछन भी अभी देखो कभी आया था उपीपी के पिर भी असेर पेपर में ही आया है 26.10.2018 वाले पेपर में एक कुछन भी आया है वो हम फिर करवाएंगे इसलिए यह चीज़ समझ में ना आया तो फिर से पूछ लो फर्स वाला साउथ कैसे है ना ठीक है अब देखो हमने क्या कहा है यहां से हमने सुलू किया ऐसे गए फिर ऐसे गए ठीक है फिर ऐसे आए ठीक है अब हमारा मुझ किधा रहे फिर साऊथ में ही तो देखो ही हमने क्या व्तार था ऐसे बना लो यह साउथ है यह नार्थ है यह इस्ट है यह बेस्ट है तो यह नीचे ही तो हमारे argument घुवारा है यह इसी के तरफ मुख हुआ है ऐसे तो मुख रहेगा हम जा जाएंगे हमारा मुख यह ऐसे होता है तो हमारा क्या होता है पच्छी में होता है यह हमारा मुख ऐसे होता है तो हमारा क्या होता है क्योंकि पूरव मारा सामने है तो यह पूरव की तरफ होता है हमारा मुख ऐसे होता है तो हमारा क्या हो उत्तर की और होता है ठीक है सब्सक्राइब और परपंडिकुलर या इसको कोई point नियूत तंदूरी का A.C. का square बड़ाबर A.B. का square पलस B.C. का square यह होगा फिर इसको बीप का root टाऊओगे तो A.C. का square A.C. बराबर वह अंडर root हो जाएगा A.B. का square पलस B.C. का square ठीक है आप लोग में टेंगना मेंटरी आएगा नहीं नहीं पाइथागोरस पर्मियम में यह वला पढ़ते है फर्मूला तो इसको जाए फर्मूला बैसे आपको दिमाग में यह करना है कि हमको इसका इसको आर करके जोड़ देना है ठीक है चाहिए पहले इसको यहां लिख देते है चाहिए इसको यहां लिख देते है बात एक ही क्योंकि प्लस में आगे पीछे चाहिए जो लिख दो चाहिए पांच प्लस तीन करो तब भी आठ आएगा चाहिए तीन प्लस पांच करो तब भी आठ आएगा और कुछ कुछना इसमें, इसको रमशार क्वशन में नहीं, पुछना तो अगला कुशन सबका आना चाहिए, ऐसी कुशन में पासाएं गला भी नहीं दें, पासाएं ओने अगला, दो कुशन बचाया है उसको बार में भी, छलो नोट हो गए यह, चुलिए एक कुशन आया है 2018 में अभी ये सब हम अभी पेपर ये वर खतम हो जाए तो सारा जो ये है प्रिवियस एर पेपर करीब पेपर आये हैं इसमें एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा ग्यारा प्रिवियस एर पेपर हैं और ग्यारा ग्यारो हम सॉल्व कराएंगे तो और अच्छे से समझ में आ जाएगा ठीक है तो इसे में कए कुशन आया है लेखो, अतुल उत्तर की तरफ पांच किलोमेटर की दूरी अतुल उत्तर की तरफ पांच किलोमेटर की दूरी पांच किलोमेटर दूरी तै करता है और फिर तै करता है और फिर यह नोट हो गया ना सबका और फिर दाई और मुल कर और फिर दाई और मुल कर फिर दाई और मुल कर तीन किलोमेटर चलने के बाद दाई और मुल कर तीन किलोमेटर चलने के बाद दाई और चलने के बाद तीन किलोमेटर क्या लिखे मुलकर 3 किलो मीटर चलने के बाद फिर से दाई और फिर से दाई राइट ही दोनो बार दाई ही है दोनो बार राइट है लेफ्ट नहीं है फिर से दाई और 5 किलो मीटर चलता है फिर से दाई और मुलकर 5 किलो मीटर चलता है माचने उटे चलता है इसमें कुछन एक ही पूछा लगए हम सब सारी कुछन इसमें तीन के तीनों फिर पूछेंगे लिखो अच सबसे पहला कुछन जो इसमें पूछा है पूछा है सुरुवाती सुरुवाती बिंद से कितनी दूरी पर है ये जो इपीपी में कुछन साया है ठीक है वो अपूछा अब इसमें लेकिन दो कुछन बढ़ा रहे हैं दूसरा कुछन लिखो इसमें उसका मुख किस दिसा में है मुख किस दिसा में है ठीक है कुल दूरी आप लोग तो जोड़ी ही लोग है तीसरा कुछन लिखो सुरुआती बिन्द से सुरुआती बिन्द से सुरुआती बिन्द से वा किस दिसा में है सुरुआती बिन्द से वा किस दिसा में है सुर्वाथी बिन्दु से अंतिम बिंदू से सुरुवाती बिंदू किस दिसा में है सुरुवाती से पहले पुछा है अंतिम फिर अंतिम से सुरुवाती ये थोला सान आया इसमें कुछ नहीं जोड़िया देखो एक बार समय लो हलका सा है जब भी उसमें ऐसे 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 आया था ठीक है जब भी पूछेगा सुरुवाती बिंद, सुरुवाती बिंद कहां से था हमारा ये उसमें कुछ करना नहीं है, ऐसे बना देना अब देखा जाए तो ये किस दिसा में है अब वो कहां पे है यह सुरुवाती बिंद हमारा यह था अब वो इसके 20 में आ रहा था इसके बीच में आ रहा था इसका पूछा होता तो कौन सा हो जाता है कौन सा हो जाता है, South, West, ठीक है, क्योंकि इसके बीच में आ रहा है, तो यही इसके बीच में जा रहा है, ठीक है, यह हमार South हो जाता है, Next, यह हो गया, शुरवाती बिंद से, फिर कुछने पूछाए कि अंतिम बिंद से, अंतिम बिंद पर ऐसे बना लिया करो चारो, प्लस का निसान मना लो, ठीक है, अब यह किदर है, ऐसे है, इस साइड में, तो यह कौन सा हो जाता है, North, East हो जाता है, इसका इंसर, North East हो जाता है, क्या, हाँ, South West हो ही, तो यह पहला लगत बदाएं, South West, नहीं, वो तो हम एक ही कुछन उसमें पूछे थे, यह कुछन पूछे ही नहीं, तो समें खाली मुख पूछे थे, मुख किस दिशा में है, तो मुख South में था, हमने इसमें पूछा है कि अन्तिम बिन्द से, जो सुरुवाती बिन्द किस दिशा में है, कुछन का लेंग्विज अलग अलग है, जो लोका हम समें दो कुछन करो थे न, कितनी दूरी वाला जो, जो आया है, टाइम में घंटा बीच जाता है, पता ही नहीं जलता है, दोस तीन कुछन में पूरा घंटा चला जाता है, दूसरा को अटा है, अश जया को अप्ता है, कर दो सकता है, कि यह सकता है, ब्याव प्रिट सबस्ट कर राँ, यह सकता है, ठीक है बस सही बनाई हूँ बस दाएं भसमें नहीं है यहाँ नहीं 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 है नहीं नहीं राइट राइट सही है अपने याइड आ दोनों कहा है, ऐसे अपने ख़ड़ा कर लो, ऊ-धर करो सफिरन को ठाइल हमारा जांगे फिर दाना मुख हो जाएगा जल्ड दो हमारा कापी नीचे की तरफ इत 1994ikaizer भन गया तो सारे question's आ जाएंगे आगे है है? हो गया? पीछे विट्टा समय में आ रहा है आया आपको पहला दिन है आया किसी का और आप लोगों में कोई कुछ नहीं है और फिगर नहीं बना भी अधे फिगर इपनके यह तो इंसर आजाएगा रायट हमें से क्या कह रहे हैं उत्तर की तरफ हमारा कंप यह फिर हमारा रायट क्या होगा ऐसे नीची की तरफ हो जब तो कापी में इस तरफ हमेसा देखो हमेसा अपने आपको इमेजन कर लो कि हम ऐसे हैं ऐसे जा रहे हैं हमारा राइट यह है यही कापी हमारी है हमारी राइट कापी कौन सा है यह हो जाएगा ठीक है तो यह हो गया फिर उसके बाद फिर कह रहा है फिर राइट तो राइट हमा हम copy-pay अब देख ले रहे हैं तो इस देखो हम copy-pay समझा दे रहे हैं तो लों copy-pay दिकत जो हो रही है क्या कहरा है यह अब यहाँ पर छोटा सबना लूए एक north, south, east, west ठीक है यह बन गया है अब कहरा है कि उत्तर की तरफ 5 km उत्तर की तरफ यह होगा ठीक है पांच किलोमिटर चला उत्तर के तरफ फिर कह रहा है हम उत्तर के तरफ इसे चल रहे हैं ठीक है फिर कह रहा हमारे दाहिने दाहिने तिन किलोमिटर दाहिनी मतलब ऐसे यह हम जा रहे हैं तो हमारा दाहिने यह होगा ना तो दाहिने हम यह से चले कितना किलोमिटर तिन किलोमि तो दाही ने मारा ये कितना होगा पांच किलमेटर जब कहा है इस वाले के बराबर बनेगा इस वाले के बराबर बनेगा क्योंकि पांच किलमेटर ये भी था तो पांच किलमेटर ये कहा तो इसके बराबर ही बनेगा ये तो पांच किलमेटर ये हो गया फिर अब यह जब फि किलो मैटर ही होगा ही यह ज़ा यह दुसरा कहते है क्या कुछ दिशा है ये कि समय तो कि इस समय निचे कौन साइन साइब साव संय तो यह साउथ हो जाएगा ठीक है यह ता समय आप MRI पूछा था नेक्स विशें कि के अंतिम बिंद के प्रारामीक बिंद की प्रारामीक बिंद सन्धि वंद क guitallis क्या था यहां से लेकर यहां तक का पूछा था यहां प्या यह जाएंगा तो यह क्या जोगह पूर फो जाएगा तो हम इसमें कर दिया उसमें बना दे रहे हैं इस पर बना दे रहे हैं तो अजो दिक यह तुम फिर पाच लेमिटर था ठीक यह था यह था यह था प्रिग अब बना यह आ इसे यह अब कुष्च्ट पर आओ पहला कुष्ट जैसे था कि दूरी कितनी थी तो दूरी हमारी यहां से पूछा था पूंछे थे शुरुवाति से एंतिम ना सुरु आती बिंद से वो पूशन हमारा कहा यहां से इस तरफ यहां से इस तरफ कौन सा हमारी दिस आए वेस्ट है ठीक है ये कुछ नमारे हो जाएंगे सब्समें आए कि नहीं आए ये चीज़ अपने आपको हमाल लेना है बस सबसे सिंपल टॉपिक है बाकी बले लेसन भी है उसको भी हम सिंपल बना देंगे लेकिन दिक्कत है कि उसमें थोड़ा सा कनफ्यूजन क्रियेट होता हलका सा है उसमें भी अपने आपको एमेजन करना पड़ेगा जो तस्वीर होगर आवला कुछन साहा आता है यसे ही उसमें बनेंगे उसमें भी ऐसी तरह गाम फीगर बनाएंगा ऐसे गर करके ऐसे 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 ठीक है उसी सारा होगा लेकिन उसमें थोड़ा से अमेजन करना पड़ेगा आपने आपको उसमें भी दो-तीन चीजे हैं फोटो दिया होगा तो अज़ता खुद की फोटो हो लिए इनसान खड़ा है तो कोई दूसरा ही इनसान खड़ा होगा खुद नहीं खड़े होंगे इसे एकलौता दे देगा कोई एक ही होगा जिसे हमने कहा है कि हमारे मामा की एकलौती बहन हमारी कौन है बताओ एकलौती बहन कौन है हमारी मामा मामा मम्मी भूंगी अजिक कुछ नहीं आ जाएगा कि हमारे मामा की हमारे मामा की बहन हमारी मामा की बहन हमारी कौन है मौसी भी हो सकती है मम्मी भी क्योंकि उसमें क्या एकलोती नहीं दिया है एकलोती दे देगा तो किलियर हो जाए कि हमारी माँ ही होंगी ठीक है लिए इद खाली बोल देगा कि हमारे मामा की बहन हमारी कौन है तो मौसी भी हो सकती है और ममी भी हो सकती है एकलोती में होगा तो हमारी क्या होगी ममी ही होगी ठीक है और इंगलिस में तो और नहीं कि दिक्कत हो जाती है इंगलिस में क्या होता है सबको मामा को भी क्या बोला जाता है अंकल ठीक है तो अंकल और वैसे भी अंकल ठीक है मौसी को आंटी ठीक है तो इंग्लिस में तो और कन्फुज क्रियेट होता है मामा को तो मामा महिंदी बोला तरहीं नहीं इंगलिस में उसको अंकल ही उनको अंकल ही कहा जाता है फुफा को भी अंकल ही कहा जाता है ठीक है चाचा को तो अंकल कहा ही जाता है लिए फुफा को भी मामा को भी सबको अंकल कहा जाता है हाँ हाँ दोनों लंगें हाँ ठीक है तो यह इतना समझ आया अब एक कुशन परचाई वाले से कर लो इसे टाइम तो हो गया है हम सोचते एक टॉपिक इस दिन में खतम हो जाने नहीं खतम हो पा रहा है चार दिन खतम होने वाला है वो एक दिन में तो यह इसे इस पढ़े से पढ़ा जाएं तो यह कम से कम चार दिन का टॉपिक है जितने टॉपन कुशन है मिलाब एक में निम्तम दूरी खाली चलिगा एक में दिसा चलेगी एक में之前 कोड़ चलता पूरा तब सारे कोड़ हो पाते हैं ठीक है फिर एक दिन हमारी परचाई वाला चलता ठीक है कि लाश्ट थे उसमें कभी कुछन इस तरह से देगा और जब मैं अइस में और चौशन दिये थे तो उसमें क्या पूछा था है लाश में पूचहेगा टो कुछन देगा स्टार्ट के अंत से सुरू करना पड़ता है था है एसका मुख उत्तर की तरफ है ऐसे कहे देगा कि एक बेखती है सुभे के से तरफ उसकी पषाई बाएं तरफ चल रही है ठीक है पड़ रही है फिर वो अपने दाएं मुड़ा उसके बाएं मुड़ा ये बुड़ा फिर अंद में कहेगा उसका मुख उत्तर की तरफ है तो हम अंत की तरफ से उसको हम figure को बनाना शुरू करते हैं तब जाके हम starting point पहुँचते हैं तो वो सब type के क्योंकि वही कह रहे हैं कि उस सम्में बड़ा time लगता है इस समझने के लिए हैं खासकर समझाने के लिए हैं और समझने के लिए हैं maximum कुछ कुछन एक मिनट नहीं तो सम्में 30-35 सिकंड से जादा नहीं लगना चाहिए तब ही समलो डिजनिंग आएगी इतना बिना इससे यह सब बिना pen pencil के युज़ करने के मालो pen का है तो बिना ऐसे करते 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 कर देना जाहिए मुश्किल से 20 सिकंड में सारे का एंसर आना चाहिए था सभी लोगों चलो ठीक है नेक्स्ट कुछन की लिखो एक परच्छाई से लिखो एक बेक्ती उत्तर की और दो किलिमिटर जाता है फिर वह अपने बाएं मुड़ता है फिर वह अपने बाएं मुड़ता है चार किलिमिटर जाता है फिर वह अपने दाएं मुड़ता है फिर वह अपने दाएं अब तक बाएं बोले थे ने इसके पहले अपकी दाएं फिर वह अपने दाएं मुड़ता है और पाँच किलिमिटर जाता है पहले बाएं बोला था अपकी दाएं फिर फिर पाँच किलिमिटर जाता है वह यह सब सुबह नो बजे करता है यह सुबह करता है यह भी जहां मान लो कोई नहीं चाहे नो लिखो चाहे न लिखो खाली वह यह सब सुबह करता है लोग सुबह के टाइम में यह सारा काम कर रहा था कि जहाँ जाना आना जो हो रहा था सुबह के टाइम में हो रहा था तो उसकी परचाई तो उसकी परचाई उसके तो उसकी परचाई उसके किदर पड़ेगी? मलब वही आगे पीछे दाएं बाएं उसकी परचाई उसके किदर पड़ेगी? और फिर नियुनतम्दूरी भी गयाद कर लो दूसरा कुछन है नियुनतम्दूरी बताओ लिख लो से में एक दो कुछन अपने आप से बना सकते हैं लेकिन रहने दो कोई बात नहीं बस इतना ही पहले करो परचाही वाला है तो परचाही इस करो कुछन आप लोग अपना खुद बना सकते हैं कि नियुनतम्दूरी गयाद कर लो किस दिसा में है सुरुवाती बिन से हो किस दिसा में है अंतिमिन से हो किस दिसा में सुरुवाती बिन कुछन एक कुछन से कई कुछन बना सकते हैं नो फाली परचाएं अच्छा बता दो परचाएं उसके आगे पड़ेगी पीछे पड़ेगी दाएं पड़ेगी आप आएं पड़ेगी किसमें इपनो फाली एंस तर किसमें कि बता हैं पर भ़ेगी एंस किंज दिया है इंस हम आप लृब़ेगी को एंसDuैas